दोस्तों नमस्कार, उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। अनिल देशमुख के खिलाफ वसूली कांड को लेकर ईडी यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट हर एक मुमकिन कोशिश करने में लगी हुई है कि किसी भी तरीके से उन सबूतों और गवाहों से सच उगलवाया जाए ताकि महाराष्ट्र में चल रहे वसूली रैकेट का भांडाफोड़ हो सके। इस बीच दोस्तों एक ऐसी खबर निकलकर सामने आ रही है जिससे आने वाले दिनों में अनिल देशमुख की मुश्किलें और भी ज्यादा बढ़ सकती हैं। दरअसल ईडी यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने एक याचिका दायर की थी NIA की स्पेशल कोर्ट में कि वो तलोजा जेल में जाकर देशमुख पर लगे वसूली के आरोपों को लेकर सचिन वाजे से पूछताछ करना चाहती है। दोस्तों इस याचिका पर कल सुनवाई हुई और NIA की स्पेशल कोर्ट ने इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट को तीन दिन की परमिशन दे दी है। इसके साथ ही अब ईडी तलोजा जेल जाकर सचिन वाजे से वसूली रैकेट के मामले को लेकर अब पूछताछ करेगी। दोस्तों ये तीन दिन इस वसूली मामले को लेकर बहुत ही अहम साबित होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों सचिन वाजे ही वो आखिरी मोहरा है जिसके जरिए ये वसूली रैकेट जो है चलाया जा रहा था। परमबीर सिंह के आरोपों के मुताबिक सचिन वाजे ही मुंबई के तमाम बार और पब से पैसा वसूल कर लाता था और फिर उसे सही जगह पर पहुंचा देता था। हालांकि सचिन वाजे पहले भी सीबीआई को अपने बयान दर्ज करा चुका है कि वो कैसे और किसके कहने पर मुंबई में वसूली रैकेट चला रहा था। लेकिन दोस्तों अब एक बार फिर से उसे ईडी के सवालों का सामना करना होगा। दोस्तों ईडी की वजह से यह पूछताछ इसलिए भी अहम हो जाती है क्योंकि आपको पता होगा कि पिछले कुछ दिनों से अनिल देशमुख के पीए और पीएस कुंदन शिंदे और संजीव पलांडे ईडी की जो है गिरफ्त में हैं। उन्हें अभी भी हिरासत में रखा गया है। उनसे लगातार इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की स्पेशल टीम जो है पूछताछ कर रही है। इस पूछताछ के दौरान ईडी के हाथ में जरूर कुछ ऐसा लगा है जिसकी वजह से ईडी को वाजे से पूछताछ की जरूरत महसूस हुई और उसके बाद में इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने NIA की स्पेशल कोर्ट में ये याचिका दायर की, ये अपील की कि उन्हें अब इस बात की जरूरत महसूस हो रही है कि तलोजा जेल में जाकर सचिन वाजे से इस पूरे के पूरे वसूली रैकेट के बारे में एक बार पूछताछ की जाए। दरअसल बताया यह जा रहा है कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट संजीव पलांडे और कुंदन शिंदे के बयानों को वाजे के सामने कन्फ्रंट करना चाहती है। ईडी ये पता लगाना चाह रही है कि जो भी देशमुख के पीए और पीएस ने बताया है क्या वो वाजे के बयानों से मैच करता है या फिर वाजे कुछ और ही कहानी बता रहा है। अगर दोनों के बयान कॉन्ट्राडिक्टरी होते हैं दोस्तों तो यकीनन कोई एक गिरोह झूठ बोल रहा है। इसलिए ईडी की यह पूछताछ वाजे से बहुत ही खास साबित होने वाली है, इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता। मनी लॉन्ड्रिंग के पूरे मामले में इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने अब तक पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के दो सहयोगियों, उनके निजी सचिव संजीव पलांडे और निजी सहायक कुंदन शिंदे को जो है गिरफ्तार किया है और उसके बाद में उन्हें जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया था। एक बार उनकी जुडिशियल कस्टडी खत्म हुई, उसके बाद में दोबारा से जब कोर्ट में जो है सुनवाई हुई तो उनकी जो दरअसल जुडिशियल कस्टडी है उसे अब बीस जुलाई तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है।
केंद्रीय एजेंसी का दावा है कि गिरफ्तार होने के बाद दोनों ने कबूल किया है कि वाजे ने मुंबई में ऑर्केस्ट्रा बार मालिकों से चार दशमलव सात जीरो करोड़ यानी कि तकरीबन पांच करोड़ रुपए जो है वसूले थे और उसे से दो किस्तों में शिंदे को सौंप दिया था। ईडी ने वाजे से पूछताछ के लिए विशेष NIA अदालत से अनुमति की मांग करते हुए कहा था कि वह अपराध शाखा के पूर्व सहायक पुलिस निरीक्षक सचिन वाजे के साथ पलांडे और शिंदे को सामने बिठाकर पूछताछ करना चाहते हैं। अब दोस्तों ये देखने वाली बात होगी कि जब इन तीनों लोगों को आमने सामने बिठाकर पूछताछ की जाएगी तो इस जांच में नया क्या निकलकर सामने आता है, और जब कुछ नया निकलकर सामने आएगा, कुछ नए सबूत हाथ लगेंगे, कुछ नए जो है बयान निकलकर सामने आएगा, उस आधार पर अनिल देशमुख के अगेंस्ट में इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट किस तरीके का एक्शन लेती है। बहरहाल जो सचिन वाजे के अगेंस्ट में जो दरअसल याचिका दायर की गई थी ईडी की और उसे एक्सेप्ट कर लिया गया और तीन दिन का टाइम दिया गया है कि तलोजा जेल में जाकर ईडी जो है अपने हिसाब से इंटेरोगेशन कर सकती है। इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है, जो भी राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं और अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आप लोगों से गुजारिश करता हूं कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।